गाजीपूर से अमित उपाध्याई पत्रकार की रिपोर्ट कर्मचारियों की मनमानी और तानाशाही की वजल से कितनी बुर्दशा जेल रहा है किसान गाजीपूर सरकारी अधिकारियों कर्मचारियों की मनमानी और तानाशाही किसान को चिकर गिन्मी बना करनाचा रही है और इनकी पीड़ा को कोई दूर करने वाला नहीं है कारंडा के लगनचंद पूर्ट्रे केंद्र पर आठ दिन से अनाच ट्रैक्टरों में लेकर खड़े किसान अपनी खरीदारी करने की प्रतीक्षा कर रहे हैं ऐसा लग रहा है भगवान भी किसानों पर रुष्ट हैं पिछली तीन दिनों से हो रही बारिश के कारण चारों तरफ हुई जलजमाव और गीली मिटी पर तथा पेड़ों के नीचे जहां तहां बैटकर दिन राथ जैसे तैसे काट रहे हैं उधर मोटी तनख्वाह पाने वाले अधिकारी खराब मौसम का बहाना बना कर अपने घरों मोटे सोफा पर लेटकर टेलिविजन देख रहे हैं पिछले दो दिनों से खरीद बन थी शनिवार को कुछ ही किसानों की खरीदी करने के बाद पुनह रविवार को केंद्र प्रभारी बंदी की घोशना कर किसानों को खुले आसमान के नीचे रहने को विवश कर दिये खरीद में मनमानी और लापरवाही भी ऐसी की देखकर बहुत दुख हो रहा है कुछ दिन पहले खरीदी किया गया लगभग 300 कुंतल गेहु केंद्र प्रभारी और कर्मचारियों की लापरवाही से खुले आसमान के नीचे भीग कर अनकुरित हो गया है तथा बोरियों से दुर्गंध हा रही है सरकार द्वारा किसानों की पसल खरीद के बड़े बड़े दावे अधिकारियों की लूट और मनमानी से धरातल पर ही दम तोड़ रहे है क्रे केंद्र पर रामनाथपुर निवासी किसान डॉक्टर दुश्यन सिंग, सौरम निवासी संतोष यादव, अमित यादव, बनारसी यादव अनकुर सिंग धर्वा, नरान सिंग सिकंदरपुर, मनोज यादव, धन्मान बिन परमेट, मोनू, रामकेश यादव नरानप संतोष कुमार गोशंदिपुर सहित दो दर्जन से अधिक किसानों ने आरोप लगाया कि यहाँ बिना नंब के खरीद हो रही है और जब मन में आ रहा है केंद्र प्रभारी गोदाम में पर ताला बंद कर घर चले जा रहे हैं, हम लोग इस खराब मौसम में ट्रैक्टर की स पर और ट्राली के नीचे बैठ कर रात काट रहे हैं तो अब जो किसान आख खड़े हैं क्या करेंगे उनको लटा देंगे नहीं क्या करेंगे कैसे उनका करेंगे हमारे जो टार्गेट रहेगा किसा आप खड़तर रहेंगे और जो लोग पचीस तारीक आए हम भी कट्तर किंद्र जार करना पड़ेगा पंदर तारीक टोकन वाले पिखले लाइन हैं पंदर तारीका टोकन है यह वह दो कि लाइन लगा के याँ पर जादिक वज़े से वह भी लाइन बलगे पड़ेंगे उनको अच्छो अच्छो अच्छो